जय भीम साथियों, मैं अतुल खोड़ावाल, राष्ट्रीय अध्यक्ष बहुजन समाज बटालियन। साथियों, आज हम उत्तर प्रदेश के जिला मेरठ में मौजूद हैं, जहां मेरठ को फोर डिजिटल बनाने की तमाम अधिकारी नेता वादे करते हैं। साथियों, आज़ादी के पिछहत्तर वर्ष बाद भी dalit samaj के जाति, dalit samaj के लोग ऐसी दरिंदगी स्थिति में अपना जीवन यापन कर रहे हैं जिसको कभी आपने देखा भी नहीं होगा। आज़ादी के पिछहत्तर वर्ष बाद भी गला सड़ा मांस खाकर अपना जीवन यापन करते हैं। खाने को रोटी नहीं है, पहनने को कपड़ा नहीं है, बच्चों को शिक्षा नहीं है। घर मकान देखोगे तो आप चौंक जाओगे, बच्चों की हालत देखोगे तो आपका दिल कांप जाएगा। आप सोचेंगे कि उत्तर प्रदेश के अंदर ये कैसा राज है, कैसा राम राज्य है, जहां आजादी के पिछहत्तर वर्ष बाद भी dalit samaj के लोग रोटी, कपड़े, जमीन, मकान के लिए मोहताज हैं। वो भीख मांग के अपने परिवार का पालन पोषण करते हैं। उन्हें सरकार की किसी भी योजनाओं का, किसी भी लाभकारी योजनाओं का कोई लाभ नहीं मिल पाता है। जहां तमाम हमारे नेता, चाहे भारत के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी हों या उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ जी हों, वो तमाम वादे करते हैं कि दलितों की ऐसे हालात नहीं हैं, बहुत परिवर्तन हो चुका है, जातिवाद नहीं है। लेकिन हम आज आपको वास्तविक रूप से जानकारी देंगे और आपको दृश्य दिखाएंगे, जिन दृश्य को देखकर आपका दिल तो दहलेगा दहलेगा, लेकिन एक पर्सन भी खड़ा होगा कि आज़ादी के पिछहत्तर वर्ष बाद भी दलितों की कितनी दरिंदगी स्थिति में वो अपना जीवन यापन कर रहे हैं। साथियों देखिए, देखिए हमारी बहन बेटियां किस हालात में इन झोपड़ियों में रहती हैं। इनको पहनने को भी कपड़े नहीं है, पढ़ने को शिक्षा नहीं है। दे, देखिए आप किस प्रकार से, किस प्रकार से देखिए, दिखाइए। हमारे साथ bahujan halchal न्यूज चैनल के संपादक हैं। देखिए किस प्रकार से dalit samaj की बहन बेटियां यहाँ पर रहकर अपना जीवन यापन करती है। देखना किस प्रकार का भोजन खाती है। हमें तो आज अपने ऊपर शर्म आ रही है कि हम ऐसे भारत में रहते हैं जहां आजादी के पिछहत्तर वर्ष बाद भी हमारे समाज की बहन बेटियां सड़ा गला मांस खाकर अपने जीवन का जीवन यापन कर रही है। साथियों, उसी प्रकार से देखिए किस प्रकार से हमारे समाज की झोपड़ियां हैं, किस प्रकार से हमारे समाज के लोग रहते हैं। देखिए किस प्रकार से हमारा तो दिल रोने को हो गया है, हमारे आंखों में आंसू आने को तैयार हैं कि आज़ादी के बाद भी हमारे समाज की ऐसी दर्दनाक स्थिति है, जबकि परम पूज्य बाबा साहब ने हमारे लिए इतना संघर्ष किया, जहां हमको जातिगत आधार पर हमको भेदभाव झेलना पड़ता था, वहीं आज हमारे लिए भी ये स्थिति है कि हमारे छोटे छोटे नन्हे मुन्ने भाई बहन किस हालात में जी रहे हैं। हमको ये स्थिति आज मेरठ में नजर आई है, जहां दिल्ली से सटा हुआ मेरठ पड़ता है, एन सी आर क्षेत्र में आता है, मेट्रो का यहाँ काम चल रहा है, लोग डिजिटल दुनिया का वादा करते हैं, फोर डिजिट दुनिया का वादा करते हैं, फाइव जी इंटरनेट की व्यवस्था पूरे भारत के अंदर हो रही है। ये कैसा फाइव जी नेट है जहां आज भी मासूम चेहरों पर एक मासूमियत झलक रही है। इनके लिए पढ़ने की किताब नहीं है, खाने के लिए रोटी नहीं है और इनका भविष्य अंधकार में है। ऐसी सरकारों को यहाँ पर आकर देखना होगा और इनके लिए व्यवस्था बनानी होगी, क्योंकि इन बच्चों का भविष्य अंधकार में है। देखिए कितने मासूम छोटे छोटे बच्चे हैं, इनका किसी प्रकार से कोई ध्यान नहीं रखा जा रहा है, जबकि ये भी एक भारत को, उत्तर प्रदेश को टैक्स देते हैं, ये पानी खरीदते हैं, नाश खरीदते हैं या कोई भी किसी प्रकार का सामान खरीद के सब सामान पर टैक्स देते हैं, और टैक्स देने के बाद भी हमारे समाज के लोगों को किसी प्रकार की यहाँ पे व्यवस्था और सुविधा का लाभ नहीं मिल पा रहा है। बड़ी दरिंदगी की स्थिति है। जरा उमेश जी एक रास्ते दिखाइए, रास्ते जहां बड़े बड़े ऊंचे ऊंचे पुल बनाए जा रहे हैं, और यहाँ देख लीजिए नाले, सड़कें, और सड़कें पर सारा गड्ढा है। यहाँ पर देखना किस प्रकार के गड्ढे हैं। यहाँ बारिश पड़ जाए तो ये हमारे लोग कैसे रहेंगे, देखना बेचारे कैसे पानी भरते हैं, किसी प्रकार की पानी की व्यवस्था नहीं है। और यहाँ पर बीमारी का आलम इतना भयंकर है, कहाँ तो ये इतने बड़े बड़े दावे करते हैं, इतनी बड़ी बड़ी दवाइयाँ चलाते हैं। देखना किस प्रकार से मक्खियां भिनक रही हैं यहाँ पर। साथियों, ये बहुजन समाज बटालियन आज यहाँ की आवाज उठाने अपने समाज के लोगों में पहुंची है और आपको यहाँ से लाइव रूबरू कराई रही है। देखना हमारे लोग यहाँ रहते हैं और यहाँ चूहा मरा पड़ा है, कैसी यहाँ व्यवस्था होगी। देखना हमारी बहन बेटियां किस प्रकार से यहाँ रहती है। सरकार को उन पर ध्यान देना होगा और देखना होगा कि आज भी आजादी के पचहत्तर वर्ष बाद भी हमारे लोग कैसे जीवन यापन कर रहे हैं। हमारी बहन बेटियों को किसी प्रकार से यहाँ कोई सहूलियत नहीं है। हम ये बात तमाम भारत के तमाम नेताओं से कहना चाहते हैं और सरकार से कहना चाहते हैं और मेरठ के शासन प्रशासन को भी दिखाना चाहते हैं कि हमारे लोग यहाँ किस प्रकार से जीवन यापन कर रहे हैं। देखिए आप किस प्रकार से जीवन यापन करते हैं।
साथियों देखते रहिए यहाँ के लोग, थोड़ा पीछे भी कैमरा लोग भीड़ को दिखा। देख साथियों देखिए आप हमारे यहाँ लोग दिखा रहे हैं कि हम लोग कैसे जीवन यापन करते हैं और यहाँ पर दिन प्रतिदिन ये अपना जीवन यापन करने पर तुले हुए हैं। बेचारे इस प्रकार से जीवन यापन कर रहे हैं, रोटी खाने को नहीं है। लेकिन सुनने में यह आया यहाँ के लोगों के द्वारा कि इनसे यहाँ की रहने की जगह भी छीनी जा रही है। देखना साथियों किस प्रकार से आज़ादी के पिछहत्तर वर्ष बाद भी dalit samaj के, बहुजन समाज के लोग यहाँ रहते हैं, जिनको किसी प्रकार की सहूलियत नहीं है। देखना हमारी बहन बेटियां कैसे यहाँ रहती हैं, इनके बारे में कोई नहीं सोचेगा, इनके बारे में कोई नहीं देखेगा। यहाँ पर देखना यहाँ बीमार पड़े हैं, कोई ट्रीटमेंट नहीं है किसी प्रकार का। दिखाइए उमेश जी दिखाइए। देखना माता जी बीमार है, बच्चे बीमार हैं, किसी प्रकार का कोई ट्रीटमेंट नहीं है यहाँ पर। कैसे रहेंगे? बारिश पड़ जाए, कुछ आफत आ जाए, तूफान आ जाए तो कैसे करेंगे ये लोग? ये झुग्गी झोपड़ी भी यहाँ के लोग तोड़ना चालू कर चुके हैं। यहाँ पे अतिक्रमण बताकर इनसे खाली कराने का पूरा देकर देखना किस प्रकार से लोग बेचारे रह रहे हैं। ये बहुत दरिंदगी स्थिति है। आजादी के पिछहत्तर वर्ष बाद भी इतनी दरिंदगी स्थिति हमने कभी नहीं देखी। यहाँ एक लोग एक मच्छर को मारने के पीछे पड़ते हैं, या तमाम प्रकार के मच्छर, मक्खी, कीड़े मकोड़े यहाँ पर घूम रहे हैं जो हमारे लोगों के लिए, लोगों पर जानलेवा हमला करते हैं। लेकिन सरकार इधर कभी ध्यान नहीं देती। देखना किस प्रकार से कैसे कैसे हालात यहाँ पर मौजूद हैं। साथियों आज़ादी के पिछहत्तर वर्ष बाद भी हमारे मासूम चेहरे, जिनके हाथों में किताब कॉपी पेन होना चाहिए था, उनके हाथों में आज कट्टा है। ये पिन्नी चुकते हैं और अपना जीवन यापन करते हैं। इनके बारे में कोई सोचने वाला नहीं है।
पचास साल हो गए साहब यहाँ पर चुकी रुकते हुए अभी तक हमें कोई साधन नहीं मिला। पचास साल से हो गई है मुझे, और यहाँ भूखे इंसान मर रहे हैं, कूड़े कबाड़े मिल मिल के अपने बच्चों को यहाँ पाल रहे हैं। न कोई मुझे सुविधा है रहने का, न कोई कोई मकान है, न कोई जगह है मुझे साहब यहाँ पर का। पचास साल हो गए।
मतलब मेरा कहने का मतलब ही कब से हमारे योगी नाथ बैठे वो कह रहे थे कि चालीस पचास साल ले गए तो वहीं पर रहने दो और यहाँ से मत भगाओ, यहाँ से सब भगा रहे, कोई रहने का जगह नहीं दे रहे कि यहाँ से भग जाओ तुम। मुकुट महल मेरठ मंगलपुरी कोरी आश्रम नाम है इसका, दिल्ली रोड में है ये।
आज हम यहाँ कैसे पहुंचे हम आपको बता देना चाहते हैं। हमको यहाँ के लोगों द्वारा बुलाया गया, बताया गया कि साहब आप सबकी समस्या सुनते हैं, हमारी समस्या का भी समाधान कराइए। हमें अपने लोगों का ये दर्द देखकर बड़ा दुख हुआ। साथियों देखिए हमारी बहन बेटियां यहाँ कैसे रहती हैं, कैसे रोटी बनाते हैं, पानी भर जाता है, गंदगी फैल जाती है, कोई यहाँ सरकार ध्यान देना नहीं आती है। सिर्फ और सिर्फ झूठे वादे करते हैं, यहाँ पर आकर इनसे वोट लेने का वादा करते हैं और इनको बेवकूफ बनाकर वोट लेने का वादा करते हैं। यहाँ की सरकारें किसी प्रकार से कोई ध्यान नहीं देती है।
साथियों, ये मेरठ की घटना है जिस पर शासन प्रशासन से हम मांग करते हैं तुरंत मामले को संज्ञान में लेकर यहाँ के लोगों को सुविधा मुहैया कराई जाए, इन बच्चों का भविष्य उज्जवल बनाया जाए, क्योंकि आज़ादी के पिछहत्तर वर्ष बाद भी ऐसा दृश्य हमने कभी नहीं देखा। देखिए किस प्रकार से हमारे समाज के लोग यहाँ रहते हैं, इनका देखना क्या भविष्य होगा। देखिए साथियों क्या भविष्य होगा। जहां परम पूज्य बाबा साहब ने बहुजन समाज के लिए, dalit samaj के लिए इस तमाम उनको हक अधिकार दिलाए, उन अधिकारों का भी यहाँ पर कोई लाभ मिलता नजर नहीं आ रहा है। देखना इस बच्चे को, इस बच्चों को देखिए कैसे ये बच्चा है। क्या आजादी के पिछहत्तर वर्ष इस के बाद भी इस प्रकार की बच्चे ऐसे देखे जा सकते हैं? जहां एक बच्चे सी बी एस ई स्कूल में पढ़ते हैं, वहीं हमारे dalit samaj के बच्चों को यू पी बोर्ड में भी एडमिशन और प्राइमरी स्कूल में भी किताब मुहैया नहीं कराई जा रही है। आज हम आपको ऐसी जगह लेके जा रहे हैं जहां आप देख के चौंक जाएंगे। देखना हमारी बहन बेटियां कैसे बैठी हुई हैं। क्या ऐसी जगह कोई जीवन यापन कर सकता है? आप देखिए जहां लोग महलों में रहते हैं, जहां लोग महलों में रहते हैं, दो महलों में रहते हैं, प्लेन में चलते हैं, और यहाँ देखिए हमारी बहन बेटियां किस प्रकार से रह रही है। देखिए बहन जी, आप बताइए कैसे आपको लगता है यहाँ पर?
बहुत बुरा लगता, क्या करे, बस की बात नहीं, क्या करे।
तो आप बाबा साहब को मानते हो? क्या जय भीम, क्या जय भीम, जय भीम बोलो। यहाँ का उद्धार होगा, तुम्हारा सुधार होगा। क्या हो जय भीम।
ऐसे गए हम गए ऐसे रह रहे तो भी हमारे को रहने नहीं दे रहे यहाँ पे। भाई क्या जगह किसकी है यहाँ पे? पता नहीं कितने मालिक बन गए हैं पूरे। ऐसे कहते हैं तुम लोग खाली करोगे, जमीन हमारी है। पीने का पानी भी नहीं है सर हमारे पास, और खाने को रोटी भी नहीं है हमारे पास। कैसे कैसे हमारे बच्चों को गुजारा कर रहे, फिर भी रहने नहीं दे रहे हमें यहाँ पे।
देखिए साथियों, साथियों देखिए हमारे dalit samaj के लोग किस प्रकार से यहाँ रहते हैं। यहाँ इतनी बदबू आ रही है कि एक पल भी बैठना खड़ा होना दुर्भार हो जाएगा, लेकिन हमारे समाज के लोग यहाँ रहते हैं और ये छोटे छोटे बच्चों को लेकर रहते हैं। यहाँ बीमारी फैलती जा रही है, लेकिन कोई सुधार करने का सरकार नाम नहीं ले रही है। हमारा सरकार से आग्रह है, भारत के प्रधानमंत्री जी से आग्रह है कि वो यहाँ पर आकर स्वयं देखे कि आज़ादी के पिछहत्तर वर्ष बाद भी दलितों की क्या दयनीय स्थिति है, जहां एक तरफ तो ये हीरा सस्ता करते हैं, क्या हीरे का लाभ इन गरीब लोगों को मिल पाएगा कभी? या ये गरीब लोग कभी प्लेन में चल पाएंगे जो प्लेन का किराया सस्ता कर दिया जाता है? अरे कुछ करना है तो इन गरीब लोगों के लिए कुछ करे जो इनका उद्धार हो बेचारों का।
अगर आप चाहते हैं गरीब हर वंचित इंसान की आवाज आप तक पहुंचे तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन का बटन दबाना ना भूलें। देखते रहिए bahujan halchal news.